और फ्रेंड्स आज अपन एक और लेक्चर करेंगे बुलियन एलजबरा में और उस लेक्चर के अंदर अपने टी मॉर्गन स्लोग होता है और इंदी में इसको बोलते हैं अपन दय मॉर्गन का नियम अब यह तीन जगह आएगा अपने अलग-अलग एक सेट थिएरी में भी आसकता है एक्जाम में कि बुलियन बीज गडित में दय मॉर्गन का नियम क्या है कथन दो एवां उसे सिद्ध करो तो बड़ा मोश्ट नियम है और बड़ा पूछा जाता है यह कुश्चन ठीक है तो अपन क्या स्टेट्मेंट लिखेंगे यदी बी कॉमा प्लस कॉमा डाट डैश जीरो वन एक बुलिय बीज गडित है यदी बी प्लस डाट डैश जीरो वन एक बुलिय बीज गडित है तब बी के किनी तब बी के किनी दो स्वेच अव्यवाँ तब बी के किनी दो स्वेच अव्यवाँ ए तथा अव्यवाँ ए तथा बी के लिए क्या होता है यह कहता है कि पहला यह कहता है कि ए प्लस बी का जो पूरक है क्या है ए डैश सिंटु बी डैश स्वेद उन्दर जाता है फ्लस को डॉट पर है याद करने का इसको तरीका है अपने का फिक है बीच को पूरा को क्या होगा यह बुलिय कड़ित में डी-मॉर्गन का पहला लो और दूसरा लो गया है घ्लस कि जए तो डॉट कर देंगे और यहां पर dot के जगह प्लस कर देंगे तो a into b का जो पूरक है वो किसके बराबर आएगा a dash plus b dash के बराबर आएगा अब इन दोनों नियमों को अपने को क्या करना है प्रूफ करना है और अगर a और b b के दो अवियाब है तो a plus b का जो पूरक है वो किसके बराबर होगा a dash into b dash के बराबर होगा और a into b का जो पूरक है वो किसके बराबर होगा a dash plus b dash के बराबर होगा तो यह अपने को आप इसमें प्रूफ करना है तो सबसे पहले प्रूफ के लिए आपन क्या करेंगे देखो कि प्रूफ आफ फर्स्ट लिखवा अब वह कहता है कि a plus b का पूरक यह है तो आपने बुल और पूरकता का नियम चा कहता है वहाँ कि अगर a b का वियाव है तो a dash भी हरालत में b का वियाव होगा और उस case में अपने लिखते हैं कि a plus a dash is equal to 1 और a into a dash वरावर 0 यह पूरकता के नियम है वहाँ पर अपने बुलिय बीजगडित के अंदर जब यह satisfy होते है तब ही बुल बी में उसके पूरक को पूरक कौन a dash into b dash को जोड़ें तो क्या आना चाहिए वन आना चाहिए इस बात को समझ नहीं कोईश करो कोई कह रहा है शुवात में a b b में है तो a plus b b किसमें होगा और जब यह b में होगा तो a plus b का पूरक भी किसमें होगा वह भी बी में होगा अब अब अपन a को जोड़ते हैं तो वन आता है और a को a के पूरक से गुणा करते हैं तो जीरो आता है तो यह चीज अपन को यहां सिद्ध करनी है कि यह प्लस b के पूरक में अपन a dash into b dash जोड़ेंगे तो उसका मान क्या आएगा वन आना चाहिए और उसको अगर गुणा करें यह प्लस b को उसके पूरक से गुणा करेंगे तो इसका मान क्या आना चाहिए जीरो आना चाहिए तो यह चीज अपने को प्रूफ करनी है और फिर इसी प्रकार से दूसरा रेजल्ट प्रूफ करना है अपने को कि a into b का पूरक यह है तो इसका मतलब क्या है a into b मैं अपन इ प्रूफ कर देता है पहले में यह धौना पार अर दूसरे में वना पार तो यह अपना दोनुफ न्यम जो होते यह सट हो जाते हैं तो आपना शेल्टेभा इस जाम डाब की से लिखते हैं एग्या है आपको और ना चाहिए तो सबसे फ़ल एक 5-есь sack इंटु B दैश प्रूफ फर्स्ट लिखराओं मैं विड़ा प्रूफ फर्स्ट एड़ाश इंटु B दैश को A प्लस B का पूरक्सिद करने के लिए पूरक्सिद करने के लिए A प्लस B का पूरक्सिद करने के लिए हम पर्दर्शित करेंगे कि हम परदर्शित करेंगे कि क्या परदर्शित करेंगे अपन कि A plus B plus A dash into B dash is equal to 1 तथा यदि A plus B में उसके पूरक को जोड़ेंगे तो बनाएगा और A plus B में उसके पूरक को गुणा करेंगे तो क्या आएगा जीरो आएगा ठीक है यह अपने को सिद्ध करना है ठीक अब यह चीज अपने को सिद्ध करनी है तो उसी का क्वर्डिंग चीजा लिखनी है अपने को अब A plus B plus A dash into B dash left hand side लेंगे expression की और इसको 1 के बराबर प्रूफ करने की कोशिश करेंगे अपन ठीक है तो यह किस तरीके से होगी देखो क्या अपन इसमें एक के दो करेंगे वही भूलिये भीजगडित का बंटनता का नहीं हम लगाएंगे A plus B plus A dash और दूसरा क्या लिख सकते हैं इसको A plus B plus B dash ठीक है यह इस तरीके से लिखा जा सकता है तो पहला पहले से गोड़ाओं के यह दे रहा है और A dash into B dash आ रहा है यहां पर ठीक है अब इसमें हिरफेर कर लेंगे तोड़ा सा आपन तो इसको आप किस तरह से लिख सकते हो वापिस कि A dash plus A plus B एक की जाएं और इसी चीज को अपन कैसे लिख सकते हैं वापिस साचा रहता करें अब लगा दो जो मैंने अभी परसोहीं आपको दिया है ठीक है इसमें यह वाली चीजी इस रूप से आ जाएगी अब A dash plus A एक साथ लेलो अब यह सब आपका प्रैक्टिस का गेम हो जो आप लोग सीख चुके और A plus B plus B dash क्या होता है वन होता है तो A plus 1 लि A plus 1 को अब यह अपन क्या चा सकते है यह A plus 1 है और परिवदता नियम क्या कहता है कि 1 plus B 1 होता है और A plus 1 भी क्या होता है वन होता है तो इससे इसका मान क्या जाएगा 1 आजाएगा तो 1 plus B को भी 1 लिग दिया अपनने A plus 1 को भी 1 लिग दिया परिवदता नियम से और उसके according अ इस expression में यह दोनों गुणाओं के यही दे रहे हैं और यह और यह गुणाओं के इस तरह से आ रहा है यह किस से लिखा अपने ब्रैकेट में लिख देना बी टू से और फिर इसमें अपने करम नियम में तका नियम लगा दिया फिर बीवन से अपने इसा भी आपको पहले लिख सकते हैं यह प्लस बी को अपन लिख सकते हैं यह कौंसी पर में परिवद दा पर में उससे इसको लिख दिया अब इसका जैकेट पर हो जाएगा ठीक है अब देखो पुने A plus B into A dash into B dash is equal to अब अपने को क्या सिद करना है इसको 0 के बराबर सिद करना है तो यह क्या लिख सकते हैं A A dash into B dash plus B A dash into B dash अपने किस से लिखा उस से लिख दिया बंतंता से ठीक है अब साचा रेता लगा दो A into A dash into B dash और यहां क्या लिख सकते हो B into B dash into A dash लिख करना बिलकुल सिस्टम से बड़ा सारी चीज़े दियान रखना A into A dash क्या है 0 into B dash B into अब आब B dash into A dash लिख दो इसको तो यह 0 plus 0 into A dash और 0 plus 0 is equal to गया हो जाएगा 0 इसको number 2 दे लुआ और जो अपन ने वो 1 वाला प्रूफ किया था वो क्या है number 1 तो आप लिख दोगे 1 तथा 2 से 1 तथा 2 से आप क्या लिख सकते हो कि A plus B का जो पूरक है वो किसके बराबर है A dash into B dash के बराबर है यह चीज अपने सिद्ध हो गई बिटा अब इसका जो second part है वो सिद्ध करना है अपने को second part क्या है A into B का जो पूरक है वो किसके बराबर है A dash plus B dash के बराबर है तो लिख वा proof of second क्या प्रूफ करना है अपने को यहां A into B का whole dash is equal to A dash plus B dash तो A into B में यदि इसके पूरक को जोड़ें तो अपने पास क्या आना चाहिए 1 और इसके पूरक से गुणा करें तो क्या आना चाहिए शुन्य तो लिखेंगे अपन A dash plus B dash को A into B का पूरक A into B का पूरक सिद्ध करने के लिए पूरक सिद्ध करने के लिए पूरक सिद्ध करने के लिए हम परदर्शित करेंगे हम परदर्शित करेंगे की हम परदर्शित करेंगे की A into B में जब इसके पूरक को जोड़ते हैं तो क्या आता है 1 आना चाहिए ठीक है हम पर्दशित करेंगे कि 1 तथा A into B में जब हम इसके पूरक को गुणा करेंगे तो क्या आना चाहिए यह 0 ठीक है यह अपने को सिद्ध करना है अब फिर आमेशा की तरह हैं आपन क्या करेंगे कि पहले expression की left hand side लेंगे इसकी यह लो आप अब A into B plus A dash plus B dash is equal to अपना मक्सद है इसको one proof करना तो सबसे पहले आप उसने क्रम नहीं मिता लगाई है तो आप भी क्रम नहीं मिता लगा लो इससे वो पिछले वाले expression से भी वो same रहेगा अब एक के दो कर दो इसको A मान लो capital A तो A plus A B क्या हो जाएगा A plus A और A plus B तो यह बंटंता का नियम यहाँ आप आराम से लगा सकते हो और यह फिर आप इसमें क्या करो कि यह कहता है कि इस चीज को directly solve कर सकते हैं अपन और वो किस तरीके से करेंगे तो वो देखो आप तो बंटंता का नियम लगाएंगे अपन A डैस प्लस B डैस प्लस A और A डैस प्लस B डैस प्लस B तो यह और यह गुणाओ के यह दे रहे और A डैस तो यह है विटा है हाँ तो सही है यह A इस से आया है और A इंटू B गुणाओ के यह दे रहे यह यहाँ पर तो यह चीज अपन ने इस एक्ष्प्रेक्शन से लिग दी एक के दो मैंने कैसे समझाए था आपको A प्लस A डॉट B किसके वरावर होता है A प्लस A और A प् अब यहां क्या करना है आपको तोड़ा सा एक्स्प्रेशन को A प्लस A डैस को साथ रखना है तो उसके लिए देखो क्या करेंगे आपन यह इधर लिया और पूरे आविया आपको क्रम नहींता लागा दो समय और यहां पर आप डारेक्ट लिखो A डैस प्लस B डैस प्लस B ठीक है यह लिख सकते हैं मन और इस चीज को आपका लिख सकते हो A प्लस A डैस प्लस B डैस ठीक है और यह क्या लिखे जा सकती है A डैस प्लस वन ठीक ठलकिए ड़ेश प्लस बी को आप क्या लिख देंगे और ए प्लस ड़ेश क्या ओगया वन ब्लस बीड़ेश और यह है यह यह प्लस उन इसका मान क्या होता है प्रिवद दर्यवद्य हमसे वह और यह भी वन तो दोनों का गुणन फल के आजाएगा तो यह में पैला एक्सप् तो अपना question क्या हो जाएगा आपने लिखेंगे 3 तका 4 से जो अपने चीज सिद्ध करनी चाहिए वो सिद्ध हो गई तो अपने a into b into a dash plus b dash is equal to क्या होता है इसको आप सिद्ध करो a into b into a dash और a into b into b dash ठीक है और इस चीज को लिख सकते हैं आपन क्या a dash into a into b into b dash जल्द बाजी नहीं करने ही कहीं यह की बार मैं कर जाओ इसको पूरे को और फिर आप इसको वापस लिखो a dash into a into b और a into 0 और यह 0 into b plus a into 0 0 है 0 plus 0 is equal to 0 इसको number 4 दे लो और फिर आप क्या लिखते हो 3 तथा 4 से 3 तथा 4 से क्या लिख देंके बेटा आपन कि a into b का जो पूरक है वो किसके बरावर है a dash plus b dash के बरावर है तो यह एक बहुत ही most नियम था जो मैंने कराया आपको क्या है नियम कि यदि b plus dot dash 01 एक बूलिय बीजगडित है और a और b इसके दो अभियव हैं तो a plus b का पूरक क्या होता है a dash into b dash होता है और a into b का पूरक क्या होता है a dash plus b dash होता है इसको बूलिय बीजगडित का d morgan का नियम कहते हैं d morgan's law कहते हैं कई बार यह क्या कुछ राइटर बीटा एक को capital a बना देते हैं बीजगडित को यूनियन बना देते हैं और फिर वह यह लिख देते हैं कि a dash dot को intersection बनायते हैं a dash into b dash और इसी तरह से a intersection बीका जो डेश है वह यूनियन बी डेश तो यह सैट थेओरी में यह चीज हो जाती है अपने ठीक है और इसी चीज को वह जॉइन और मीट के फॉर्म में भी दे सकता है आपको तो मैं आपको बाद में बताऊंगा जब भी आएगी तो d morgan का लौ कई जगे बहुत ज्याद और एक बार अपको बीच में ब्रेक आया लेकिन अब जो कुछ है वह अपने हाथ में नहीं हो जिन्दगी अपने हाथ में नहीं तो उसे साथ सब्सक्राइब बाकी मेरे ब्रेक नहीं आएगा तो महारे जब भी चीजे चलेंगी तो d morgan law आपको बहुत अच्छी तरीके से क नहीं हां रगना आपको बीचे